Hello friends, welcome back to my channel Nanu Nivi vlog. और आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज आज सोचा है मतलब कि नाश्ता वास्ता होने के बाद लंच लंच में अभी डिसाइड नहीं किया है कि क्या बनाना है, तो लंच भी मान लीजिए मैं कुछ भी बना लूँगी। फिर उसके बाद कल क्या है किटी, अब मेरा चांस आ गया है किटी का, तो अभी अब ये है कि क्या बनाना है, क्या करना है नाश्ते के लिए, क्या खिलाना है किटी मेंबर्स को, अभी कुछ भी नहीं सोचा है। बस ये सोचा था कि कुछ थोड़ा सा बना लेंगे। अभी हमने सोचा है कि हम रसगुल्ले बना लेंगे और कुछ भी पपड़ी पपड़ी नहीं मठरी वगैरह, क्योंकि कल जो भी बनाएंगे फिर वो रात में डिसाइड करेंगे हम। अभी जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो बनाना है। तो बस मैं खाना बनाने के बाद वो मैं और मम्मी बनाने वाले हैं, तो आप लोग बने रहिएगा और हमारे किटी का प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा। और हमने क्या-क्या थीम रखी है, कैसे उसे एंजॉय कर रहे हैं, और उसके लिए गेम भी अभी हमने नहीं सोचा है, वो सारी चीज़ें रात को डिसाइड करेंगे। अब भी सिर्फ बनाते हैं कि अभी सिर्फ ये डिसाइड है कि हमें क्या बनाना है। तो आज हमारे साथ दिन भर मतलब दिन भर का वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आप लोग को भी पता चले ना कि हमने क्या बनाया है और फिर किटी के लिए अलग से क्या-क्या बनाएंगे। तो चलिए मिलते हैं मिलते हैं बाद में।
सो फ्रेंड्स, आज मैंने सोचा कि चलो पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाएं और ये मैं कट कर रही हूँ। और पता है आज बहुत जल्दी थी और हमारे घर में सारे लोग पत्ता गोभी खा लेते हैं सिवाय पाप मतलब इनके और भैया के अलावा सारे लोग खा लेते हैं, इन दोनों बस को पसंद नहीं है। तो बस मैं जल्दी से कट करके इसे ना मतलब आलू और टमाटर, प्याज, लहसुन और हरी धनिया काट करके रख लूँगी सारी चीज़ें। और एक साइड मैंने ना चावल भी पकने के लिए रख दिया, जब तक ये सब्ज़ी मैं काटूंगी बाकी सारी चीज़ें कट कर ली हैं मैंने। और ये चावल देखिए ये भी ऑलमोस्ट पक ही चुका है, मैं इसे मतलब पसा लूँगी। हमारे यहाँ जैसे कि बताया था मैंने आप लोगों को, गंजी में ही चावल बनता है। और ये सारी चीज़ें मैंने मटर, फली, लहसुन वगैरह सब कुछ तैयार कर लिया। और मैं सोच रहे होगे आप लोग कुकर किस लिए, तो आज मैं ना कुकर में बनाने वाली हूँ इसकी सब्ज़ी, क्योंकि क्या होता है ना बहुत जल्दी थी, सारे लोगों को भूख लगी थी, तो मैंने सोचा चलो जल्दी से कुकर में कर लेती हूँ। तो ये मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं और ये प्याज लाइट ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें जो मैंने सब्ज़ी कट की थी ना, तो वो सारी मैं इसमें डाल दूँगी ताकि जल्दी से पक जाए।
सो, मैंने ये सारी चीज़ें कुकर में रख के सीटी ले ली थी और ये पक चुकी है सब्ज़ी और मैं मतलब जो कुकर मैंने बंद किया था ना उसका मैं लेना भूल गई। आप लोगों को नीवी की आवाज़ भी आ रही थी वो जीरा के लिए परेशान कर रही थी मुझे। तो ये सब्ज़ी पक चुकी है काफ़ी अच्छी सी दिख रही है और मैंने डाल दिया धनिया की पत्ती। फिर मैंने खाना वाना करवाया और रूम में आई थी क्योंकि नीवी को तैयार करना था नानू को तो पहले से रेडी कर दिया था तो वो चली गई थी और ये बात कर रही है किसी से। आप लोग भी इसकी बातें
Bye. Tata good night see you Lilu. Bye.
Nivi बोलो।
Bye.
किससे बात कर रही थी? कौन सी बुआ से बात कर रही थी? हाँ? मिनी बुआ से? तो।
फिर मैं इसकी मस्ती होने के बाद आई नीचे, जैसे कि मैंने बताया था कि हमें कुछ सामान बनाना है किटी के लिए। तो ये ना मैदा को हमने डो तैयार कर लिया था, ठीक है? तो इसकी ये लोई है बड़ी सी। तो इसकी हम लोग मठरी बनाएँगे और ये कई लोग इसे सलोनी कहते हैं या हम लोग घर में मठरी बोलते हैं। आप लोग देखकर बताइएगा कि आप लोग क्या बोलते हो इसे। तो ये ना मैं थोड़ा सा पट्टी में दबा लूँगी, फिर ना डायरेक्टली मुझे किसी ने बुलाया था तो मैं <laughs> चली गई थी छोड़ के, फिर मैं डायरेक्टली प्लेटफॉर्म पे आ, मतलब कि ये बेलूँगी ताकि वो एक साइज़ का एक लेवल का बेल पाऊँ। तो ये मैंने इतना कर लिया है, इसे थोड़ा सा और पतला करूँगी ताकि वो क्या होगा ना मतलब मम्मी क्या करेंगी कट कर कर के तलते जाएँगे उसे। तो बस मैंने कर लिया और कोशिश कर रही हूँ कि अच्छा पतला सा वो हो जाए तो मैं प्लेटफॉर्म पे ही बेल ले रही हूँ। तो बस इसको मैं चारों तरफ़ और मतलब जितना पतला होगा ना ये उतना ही यम्मी लगेगा, टेस्टी आता है, कुरकुरा आता है। अरे रुको ना, लेती हूँ गोदी। बस निवी को हमारे गोदी चढ़ना होता है और नानू ना कुछ बोल रही है साइड से मेरे को, तो मैं बाद में बताऊंगी आप लोगों को। उसको मैंने शायद डांट दिया है इसलिए वो रो रही थी। अभी कंप्लीट हो गया है इसमें। फिर मैं दूसरा ये मम्मी कट कर रही हैं, इसे क्या था एक साइड से मैं बेलती, और ये आप लोग सोच रहे हो कि मम्मी एक हाथ में ग्लव्स क्यों पहनी है। एक्चुअली क्या था ना, मम्मी को ठंड में थोड़ा प्रॉब्लम होती है, इसलिए मम्मी ग्लव्स पहन लेती हैं ताकि उनको हाथ में गर्माहट रहे, एक हाथ में उनको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। बस अब उन्होंने काट के ये तल लिया है और ये जब सिक जाएगा बढ़िया, हमारे घर में सबको बहुत पसंद भी है, बच्चे भी खाते हैं और ये लोग को भी पसंद है। तो बस ये तल के रख लिया है, तो ये काफ़ी अच्छा सा लग रहा है देखने में। अब ना क्या हुआ था, हम लोग बहुत थक गए थे खड़े होकर बनाने में, तो फिर हम लोग बैठ गए थे, तो नीचे हमने गैस रख लिया था। तो फिर मैं पपड़ी बेल बेल के दे रही थी मम्मी को और वो तल रही थी। एक बगल वाली आंटी भी आई थी, तो
वो भी बैठी थी तो बोली चलो मैं भी बेल देती हूँ। तो बस वो उन्होंने लोई कर कर के दी, मैंने बेला, उन्होंने भी बेला था और मम्मी ने तल दिया था क्योंकि मम्मी के हाथ में दर्द है ना तो वो दोनों हाथ से क्या होता है, ज़्यादा टाइट लोई बेल नहीं पाती हैं और ये मैदा की चीज़ें थोड़ा सा टाइट भी होती हैं। तो बस उन्होंने तल दिया था पपड़ी वगैरह और हमने बेल दिया था। फिर इसके बाद मम्मी, और ये ऐसे इसलिए करते हैं ताकि वो पपड़ियाँ फूल ना पाएँ। और आप लोग इसे कैसे बनाते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
बाय लगा दो।
अभी लगाते हैं बाई। और फिर उसके बाद ये है खोआ। खोआ में हम लोग ने सोचा था रसगुल्ला बना लेंगे क्योंकि यहाँ पे चंदिया में बहुत अच्छी सी मीठा नहीं मिल पाता है तो लगा हम लोग चलो यही बना लेते रसगुल्ला।
देखो उनको लग गया देखो।
तो इनसे बोला था कि खोवा भिजवा देना तो इन्होंने कहीं से बोल के खोवा भिजवा दिया था और ये बहुत ज़्यादा टाइट था ना, इसलिए मैं और मम्मी इसे हाथों से दबा रहे थे कि एकदम से सॉफ्ट सा हो जाए। और क्या होता है जब मेरे मायके में बनता है ना तो हम लोग इसे किस लेते हैं, कश कर लेते हैं ना तो वैसे बना लेते हैं, बट यहाँ पे ऐसे तोड़ तोड़ के दबा लेते हैं। तो बस ये हो गया है। अभी थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा मतलब ये इसमें ठंडा हो जाएगा, फिर मैं इसे क्या कर, मम्मी ने इसमें आटा डाल लिया है तो थोड़ा सा आटा डालना होता है खोवे में तो बस इसमें खोवे में आटा डाल लिया है और इसे अच्छी तरीके से जो हमारी हथेली होती है ना उसे दबा लेंगे, जैसे कि मैं कर रही हूँ। और बस इसे दबाने के बाद क्या करेंगे, कई लोग ना इसमें मतलब क्या करते हैं, ऐसे करके ना फ्रिज में रख देते हैं, फिर उसके बाद बनाते हैं तो बोलते बहुत अच्छे रसगुल्ले आते हैं, हमने कभी ट्राई नहीं किया है। तो इसका आप ऐसे डो तैयार कर लोगे ना खोवे और आटे का, फिर उसे फ्रिज में रखने के कुछ देर बाद बनाओगे तो बहुत ही अच्छे रसगुल्ले आते हैं, आप लोग ट्राई करिएगा। तो बस ये रसगुल्ले बना के डाल दिए और इसके अंदर ना किशमिश भरी। हम लोग ने सोचा था कि पहले रसगुल्ले में कुछ डालेंगे लकी ड्रॉ के लिए, फिर ये था कि खीर भी बनानी थी हमें, तो फिर हमने लकी ड्रॉ के लिए नहीं डाला था। और अगर आप लोग ये वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और आगे का वीडियो ज़रूर देख देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है आगे का। बाय।